Good morning students, this is your English period. Today we will do application for sick leave. आज जैसे आप हिंदी में करते हो बीमारी के लिए प्रार्थना पत्र, आज वैसे ही हम इंग्लिश में करेंगे एप्लीकेशन फॉर Sick Leave. ये प्रॉपर फॉर्मेट में लिखनी होती है। कैसे लिखोगे? The principal C B V P school. The principal, पहले किसको लिख रहे हो आप एप्लीकेशन? जो भी हमें कोई भी छुट्टी लेनी होती है, कोई भी लीव लेनी होती है, तो हम किसको, किससे परमिशन लेते हैं, किसको एप्लीकेशन लिखते हैं? प्रिंसिपल को। सबसे पहले हम किसका नाम लेंगे? The principal C B V P school, Chandan Bal Vikas public school, Samalkha, Panipat. Date, जिस डेट को आप ये एप्लीकेशन लिखते हो, लिखोगे वही डेट यहाँ मेंशन होगी। जैसे आज हम थर्टीन को ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो आएगी thirteen May two thousand twenty. Subject, subject means विषय, किस बारे में हम ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं। Leave application for sickness, leave application for sickness, हम बीमारी के लिए ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं, क्योंकि हमने शुरू में भी पढ़ा था हम किस लिए लिख रहे हैं एप्लीकेशन, बीमारी के लिए प्रार्थना पत्र। रिस्पेक्टेड मैम, आदरणीय मैम, रिस्पेक्टेड मीन आदरणीय मैम, विद ड्यू रिस्पेक्ट, पूरे सम्मान के साथ, पूरी रिस्पेक्ट के साथ। I want to say that, मैं आपको कहना चाहती हूँ, मैं आपको बताना चाहती हूँ, I am a student of class second, मैं सेकंड क्लास के स्टूडेंट हूँ, मैं सेकंड कक्षा की स्टूडेंट हूँ, दूसरी कक्षा के स्टूडेंट हूँ। I am ill, ill means बीमार, मैं बीमार हूँ। जब हम बीमार होते हैं तो हम स्कूल नहीं जा सकते, जा पाते, तो सेम यही यहाँ पे है। So I can not come to school, इसीलिए मैं स्कूल में नहीं आ सकती। Kindly grant, kindly grant means कृपा कर कर, me leave for one day, मुझे एक दिन का अवकाश प्रदान करें, एक दिन की छुट्टी दें। I shall be thankful to you, मैं इसके लिए आपकी बहुत आभारी रहूँगी। किसके लिए? आप मुझे छुट्टी दोगे अगर आपने मेरी, मेरी बात, मतलब kindly grant me leave for one day, कृपा कर कर मुझे एक दिन का अवकाश प्रदान करें, इस अवकाश के लिए मैं आपकी बहुत आभारी रहूँगी। थैंकिंग यू, धन्यवाद। यूवर्स ऑबिडेंटली, आपको ऑबिडेंटली की स्पेलिंग बहुत अच्छे से लर्न करनी है, टेन लेटर्स की होती है, O B E D I E N T L Y, obediently. आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या, लड़कियां लिखेंगी आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या और लड़के लिखेंगे आपकी, आपका आज्ञाकारी शिष्य, आपका आज्ञाकारी शिष्य। नेम, जो आपका नेम है, class second, roll number, roll number अभी आपका अलॉट नहीं हुए हैं तो आप ये ब्लैंक छोड़ देना। दोबारा से रिवाइज करते हैं। The principal C B V P school Samalkha C B V P school Samalkha Panipat, Chandan Bal Vikas public school Samalkha Panipat. Date, जिस डेट को आप ये लेटर, ये एप्लीकेशन लिख रहे हो, जिस डेट को आप ये एप्लीकेशन लिख रहे हो उसी वही डेट यहाँ पर लिखी जाएगी। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मीन्स विषय। लीव एप्लीकेशन फॉर सिकनेस, बीमारी के लिए आप प्रार्थना पत्र लिख रहे हो तो यहाँ विषय में आप क्या लिखोगे, सब्जेक्ट में लीव एप्लीकेशन फॉर सिकनेस, बीमारी के लिए प्रार्थना पत्र। रिस्पेक्टेड मैम, आदरणीय मैम, विद ड्यू रिस्पेक्ट, पूरे सम्मान के साथ, I want to say that, मैं आपको बताना चाहती हूँ, I am a student of class second, मैं दूसरी कक्षा की विद्यार्थी हूँ। I am ill, मैं बहुत, मैं बीमार हूँ। So I can not come to school, इसीलिए मैं स्कूल नहीं आ सकती। Kindly grant me leave for one day, मुझे एक दिन का अवकाश प्रदान करें। I shall be thankful to you, मैं इसके लिए आपकी बहुत आभारी रहूँगी। थैंकिंग you, धन्यवाद। Yours obediently, name, class, roll number, आपको ये अपना नेम लिखना है, क्लास सेकंड, रोल नंबर आपको भी मेंशन नहीं हुए, जब होंगे आप यहाँ पर लिखेंगे। Thank you.